Dear students, I am Rupali ma'am, computer trainer. Welcome my YouTube channel New Arban computer classes. अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको जो नई नई वीडियो अपलोड होती हैं उनका notofication आपको मिलता रहे। और अपने फ्रेंड के साथ, इसको क्लासमेट के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। तो आइए स्टूडेंट्स, आज की वीडियो क्लास में हम बात करते हैं MS paint में हम कोई भी पिक्चर बनाने के बाद उसको सेव कैसे करते हैं और उसको हम desktop के background पर कैसे लगाते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि जो MS paint होता है विंडो का पार्ट होता है, ठीक है, जिसकी रन कमांड आपकी MS paint होती है। तो सबसे पहले हम MS paint को ऑन करने के लिए विंडो are को प्रेस करेंगे और वहाँ हम रन कमांड देंगे MS paint, ठीक है, और ओके कर लेंगे, ठीक है। ये हमारा यहाँ पे MS paint open होकर आ जाता है। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि paint में हम कोई भी इमेज बनाने के बाद उसको हम सेव कैसे करते हैं, कैसे पता चलता है कि सेव हुई फाइल या नहीं हुई, और desktop के background पर हम कैसे लगाते हैं। सबसे पहले हम कोई भी दो कलर को सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। जैसे कलर फर्स्ट में हमने यहाँ पर कलर फर्स्ट में हमने रेड कलर ले लिया और कलर सेकंड में हमने ब्लू कलर ले लिया, ठीक है। कलर सेकंड पे क्लिक कर कर हमने ये वाला ब्लू कलर हमने ले लिया, ठीक है। दो कलर हमने सेलेक्ट कर लिए। अब हमें कोई सी इमेज को सिलेक्ट करना है, कोई शेप हमने यहाँ शेप में जाके हमने कोई सी एक शेप ले ली, हमने स्टार ले लिया, ठीक है। स्टार लेने के बाद हम कहाँ पर क्लिक करेंगे, फिल पर। फिल पर जो लिख रहा है आपका नो फिल, नो फिल का मतलब यहाँ पर कोई भी फिल नहीं होगा, ठीक, कोई कलर आपका यहाँ से फिल नहीं होगा। सॉलिड कलर, कार्योन है, वाटर है, ऑयल है, आप यहाँ से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। हमने ले लिया यहाँ से सॉलिड कलर, ठीक है। सॉलिड कलर लेने के बाद आप इमेज को बना लीजिए। माउस की लेफ्ट की को आप दबा के रखेंगे, ठीक है, और इसको हम बना लेंगे, ठीक है। ये स्टार हमारा बन गया। अगर आपको इस स्टार की कलर को चेंज करना है तो आप माउस के राइट क्लिक से आप इसको चेंज कर सकते हैं कलर को, ठीक है। अब आप यहाँ डिफरेंट देख सकते हैं, जो कलर यहाँ पे आउटलाइन में था वो अंदर फिल हो गया और जो यहाँ फिल था उसका यहाँ पे आउटलाइन हो गया, मतलब अपोजिट हो जाएगा। कैसे होगा, माउस की राइट क्लिक से, ठीक है। इसके बाद आता है आपका कलर पिकर से हम कैसे कलर करते हैं, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया होगा फिल वाला।
कलर पिकर का मतलब क्या होता है? कलर पिकर से करने से पहले आपको यहाँ पे कलर नंबर 2 में वाइट और कलर फर्स्ट में हमें ब्लैक कलर ले लिया, ठीक है। आप यहाँ से कोई शेप ले लीजिए, ऐसे हमने यहाँ से कोई भी सर्किल ले लिया है, मैंने एक इस सर्किल को हमने बना लिया है, ठीक है। दूसरी शेप मैंने ले ली है, एरो ले लिया, ठीक है, कंट्रोल जेड, दूसरा एरो लिया है मैंने, ये वाला एरो हमने ले लिया। दो शेप हमने कोई सी ले ली है, ठीक है। दो शेप में से कोई सी शेप में हमें एक कलर कर लो, बाल्टी से जाके हमने कोई सा भी कलर कर लिया, ठीक है। ऐसा हमने ये कलर कर लिया, यहाँ से येलो कलर कर लिया, ठीक है। अब ये वाला एरो वाला कलर मुझे सर्किल में लेके आना है, तो कैसे लेके आना होगा, ठीक है। तो हम कलर पिकर की हेल्प से करेंगे। कलर पिकर पर हम क्लिक करेंगे और जो फर्स्ट में आपने कलर किया था उस पर आप क्लिक करेंगे और ये यहाँ पर बाल्टी आ जाएगी तुरंत, और यहाँ से हम कलर को फिल कर लेंगे, ठीक है। ये इस टाइप से हमारा कलर पिकर का हो जाता है। कलर पिकर का मतलब ही यही होता है कि एक शेप का कलर दूसरी शेप में जाना, ठीक है। ये हमारा कहता है कलर का पिकर होना, कलर पिकर। अब आता है कि आपको फाइल कैसे सेव करनी है। तो फाइल सेव करने की हमने आपको शॉर्टकट की बताई थी, Ctrl+S, ठीक है। Ctrl+S file save करने की शॉर्टकट की होती है। यहाँ पे आप कोई फाइल नेम डाल दीजिए, हमने डाल दिया यहाँ पर स्टार ही डाल दिया, ठीक है, और हमने यहाँ पे सेव कर लिया। स्टार के नाम से आपकी फाइल सेव है। आप कोई और नेम दीजिए, ठीक है, Ctrl+S, यहाँ पे मैंने SSS के नाम से फाइल को सेव कर लिया, ठीक है, SSS save. आपकी जो फाइल सेव हुई है वो आपको टाइटल बार में ऊपर शो होगा कि SSS paint, ठीक है। यहाँ से हम चेक करके देख सकते हैं कि हमारा फाइल नेम जो है SSS है, ठीक है। अब आपको इस इमेज को डेस्कटॉप के background पर लगानी है, तो आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। डेस्कटॉप के background पर लगाने के लिए आपको यहाँ फाइल में जाना होगा और यहाँ पर सबसे यहाँ पर लिख रहा है कि सेट एज desktop background लिख रहा है, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, ठीक है। आप इसको यहाँ से मिनिमाइज करके प्रोग्राम को मिनिमाइज कर लीजिए और देख लीजिए, ये इस टाइप से आपका डेस्कटॉप के background पर लग जाएगा, ठीक है। आप यहाँ से इसको मैक्सिमाइज कर लीजिए फिर, ठीक। तो I hope students आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइए। Thank you students.